तो दोस्तों नरेंद्र मैथ चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूँ। अपने छः क्लास कंप्लीट कर ली थी छः दिन में। अब आज नेक्स्ट क्लास आने जा रही है, हमारी सातवीं क्लास आने जा रही है। इन छः क्लासों में हमने एट क्वेश्चन किए हैं। आज ये सातवीं क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके अंदर अपन ने इनकम, एक्सपेंडिचर, सेविंग इनके बारे में पढ़ा, त्रुटि प्रतिशत के बारे में पढ़ा, मूल संख्या ज्ञात करने में पढ़ा, Percentage को फ्रैक्शन में, फ्रैक्शन को Percentage में कन्वर्ट करना सीखा, ये सब सीखा। अब आया है, अब वोटिंग वाले भी दो तीन कल क्वेश्चन किए थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है वोटिंग वाला। In an election an election there are two candidate, ten percent voters did not cast vote and sixty votes declared invalid and the winner gets forty seven percent votes of voting list. He wins by three zero eight votes. Find the number of voters the voting list. मतलब एक चुनाव में दो उम्मीदवार हैं, दस प्रतिशत मतदाताओं ने वोट नहीं डाला, साठ वोट अवैध घोषित कर दिए गए और विजेता को वोटिंग सूची के सैंतालीस प्रतिशत वोट मिले और वह तीन सौ आठ वोटों से जीत गया। तो मतदाता सूची में मतदाताओं की संख्या ज्ञात कीजिए। तब उस जिस भी गांव में वोटिंग हो रही है कंप्लीट ऐसे कितने लोग हैं जो वोट देने एलिजिबल है, मतलब एटीन ईयर एज है उससे ज़्यादा है। ये इस प्रकार ये क्वेश्चन पूछा गया था। अपनी कंप्लीट जनसंख्या कितनी? सौ प्रतिशत। कंप्लीट जनसंख्या है अपनी सौ प्रतिशत। एक चुनाव में दो उम्मीदवार, दस परसेंट मतदाताओं ने वोट नहीं डाला, तो ये दस उन्होंने डाला, नब्बे प्रतिशत वोट डाला। इनमें से साठ वोट अवैध घोषित हो गए, साठ परसेंट नहीं, साठ वोट अवैध घोषित हो गए। वही कल मैं बता रहा था कि वोट तो दिया है उन्होंने, लेकिन उसको वो जो पर्ची आती थी ईवीएम स्कूल से पहले, वो इस प्रकार फोल्ड करते ही वो नीचे वाली ऊपर वाली दो लाइनों में वो दिखता था और इस वजह से वो वोट वोट कैंसिल हो जाता था। तो और विजेता को वोटिंग सूची के सैंतालीस परसेंट वोट मिले, मतलब उस गांव में कंप्लीट सौ जनसंख्या है ना, उनका सैतालीस परसेंट तो सौ में से सैतालीस तो विजेता को मिला और सौ में से सौ परसेंट साठ मतदाता को मिला। हो सकता है कि वो अपनी वो जो भी पॉपुलेशन है उसका 47 परसेंट जीतने वाले को, विनर को मिला और 10 परसेंट उसमें से वोट नहीं डाला और बचे जो किसके आए, जो कैंडिडेट हार गया। दोनों का अंतर कितना है? 308 अंतर होगा। एक ने दूसरे के बजाय जो विनर है उसने 308 वोट अधिक प्राप्त किए हैं। तो अब चलते हैं नेक्स्ट। नब्बे प्रतिशत नब्बे प्रतिशत में से फोर्टी सेवन परसेंट फोर्टी सेवन परसेंट का इसका फोर्टी सेवन परसेंट यहाँ प्राप्त किया। लेकिन इससे पहले साठ वोट अवैध घोषित हो गए। तो फिर जो साठ वोट है, ये प्रतिशत नहीं है, वोट है अवैध। तो अब वैध मत कितने बचे? तब नब्बे प्रतिशत में से साठ कम हो गए, नब्बे प्रतिशत में से साठ कम हो गए। अब इसमें से फोर्टी सेवन परसेंट, इसका फोर्टी सेवन परसेंट तो विनर को मिल गया, मतलब नब्बे प्रतिशत माइनस साठ। ये अपने पास जितने भी वोट डले उनका वैध प्रतिशत है। ये वोट डले और इनकी काउंटिंग हुई। अवैध वालों की तो कोई काउंटिंग नहीं होगी, क्योंकि उनको साइड में अवैध घोषित करने का मतलब है कि न तो पता चलता है कि इस पार्टी का है या इस पार्टी में दिया है, क्योंकि दोनों में वो आ जाता है इस तरह फोल्ड करने में। उसको ऐसे फोल्ड करना होता है तब जाके वेट वोट वैध घोषित होता है। तो अब ये वैध इतने वोट पड़े, वोट इतने पड़े, इनमें से ये अवैध हो गए तो ये वैध है, मतलब इनका वोट काम में आया, काउंटिंग में आएगा। साठ लेस हो गए नब्बे प्रतिशत। अब फोर्टी सेवन सैतालीस प्रतिशत, इसका सैतालीस प्रतिशत विनर को मिला। क्या बोल रहा है? विजेता को वोटिंग सूची, वोटिंग सूची, वोटिंग सूची क्या होती है? ये अपने पास सौ प्रतिशत, इसका सैंतालीस परसेंट प्राप्त तो सैंतालीस आ गए। तो जो कैंडिडेट हारा है उसको कितना मिला? नब्बे प्रतिशत माइनस साठ से फोर्टी सेवन प्रतिशत लेस करना होगा। तो नब्बे प्रतिशत माइनस साठ से सैंतालीस घटाओगे तो डायरेक्ट ये चालीस और तीन तैयलीस प्रतिशत माइनस साठ।
ये साठ अपनी जगह रहेगा न, प्रतिशत वाली संख्या आपस में, क्योंकि इसके भी प्रतिशत और इसके भी प्रतिशत है, तो नब्बे में से सैतालीस प्रतिशत घटाएंगे तो कितने बचेगा, फोर्टी प्रतिशत माइनस साठ। अब दोनों का डिफरेंस क्या है, दोनों का डिफरेंस निकालेंगे तो सैंतालीस परसेंट में से तैयलीस परसेंट माइनस साठ घटाना पड़ेगा। हो गए सौ प्रतिशत, दस प्रतिशत वोट नहीं डाला और नब्बे प्रतिशत ने वोट डाला, इनमें साठ अवैध घोषित हो गए और बचे जो नब्बे प्रतिशत माइनस साठ। विनर को वोटिंग लिस्ट का सैंतालीस परसेंट मिला तो कितना मिला, चालीस परसेंट माइनस साठ। अब यहाँ तक अपने उसमें तो स्पेस कम था, इसमें से ये घटाएंगे तो सैंतालीस प्रतिशत माइनस तैंतालीस प्रतिशत सिक्सटी। अब माइनस इससे गुणा होगा तो ये प्लस वाली माइनस हो जाएगी और माइनस वाली प्लस हो जाएगी, तो सैंतालीस प्रतिशत माइनस चालीस प्रतिशत प्लस आठ। माइनस का चिन्ह चिन्ह चेंज कर देता है, जो भी ब्रैकेट में संख्या ही होती है। नंबर सिस्टम में आप पढ़ोगे, लेकिन ये तो सैंतालीस अपनी जगह, ये माइनस इसको माइनस कर दिया, माइनस साठ था उसको प्लस कर दिया, कितना आया चार प्रतिशत प्लस साठ। लेकिन क्वेश्चन में बोल रहा है कि वो कितने वोटों, यहाँ तो हम देख रहे हैं कि चार प्रतिशत प्लस साठ वोटों से, लेकिन वहां बोल रहा है क्वेश्चन में बोल रहा है कि तीन सौ आठ वोटों से। अब चार प्रतिशत का मान तीन सौ आठ और साठ को पक्षांतरण करेंगे तो उधर जाके माइनस, ठीक है। अब चार प्रतिशत तीन सौ आठ में से अगर साठ लेस करते हैं, आठ से लेकर बावन लेंगे तो दो सौ अड़तालीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दो सौ अड़तालीस। एक प्रतिशत का मान कितना होगा, चार का भाग देंगे चौबीस में छह बार और आठ में दो सौ, दो प्रतिशत का मान क्या होगा, अगर इधर सौ से मल्टीप्लाई कर दिया तो इधर भी ये अपनी क्या आ गई, पॉपुलेशन आ गई। आंसर क्या आया ये 62। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ऑप्शंस, तो ऑप्शन आवश्यकता नहीं। एक चुनाव में राम और श्याम ने भाग लिया, है? राम और श्याम ने भाग लिया। सात बट्टा दस मतदाताओं ने राम को वोट देने का वादा किया और शेष मतदाताओं ने श्याम को वोट देने का वादा किया। मतदान के दिन 20% मतदाता राम को वोट देने के अपने वादे से पीछे हट जाते हैं और 25% श्याम को वोट देने के अपने वादे से। यदि राम 1080 मतों से जीतता है तो मतदाताओं की कुल संख्या ज्ञात करो। अब उस पे चलते हैं, नोट पे चलते हैं। सात बटा क्वेश्चन 60 है ना, ये 61 नंबर का बोल रहा है ये तो राम है, ये श्याम, इसको 7 वोट मिले और इसको 3 वोट। ये कैसे पता सर? यहाँ पे देखो, सात बटा दस मतदाताओं ने राम को वोट देने का वादा किया, मतलब 10 कैंडिडेट्स में से 7 कैंडिडेट्स ने राम को वोट देने का वादा किया और बचे श्याम को दिया।
अब इनको अपन डबल जीरो लगा लेते हैं। क्यों लगा लेते हैं? गणनाओं को आसान कर। अगर आपको लगता है कि नहीं हमें ये नहीं करना, कोई इश्यू कोई करना जरूरी नहीं, बस कैलकुलेशन इजी के लिए। राम को जो वादे कर रहे थे, मतलब दस में से सात बंदों में से भी सात बंदों का बीस प्रतिशत मतदाता को वोट देने के अपने वादे से, मतलब वो वोट वोटिंग डे से पहले उसके राम के सपोर्ट में थे, लेकिन वोटिंग डे वाले दिन वो पीछे खिसक जाते। पीछे खिसक जाने का मतलब है कि राम को न देकर श्याम को दे देते। और 25 प्रतिशत मतदाता श्याम को वोट देने के अपने वादे से, मतलब जो प्रति तो दस में से तीन बंदे वादा कर रखे थे कि श्याम को ही हम वोट देंगे, लेकिन वही वोटिंग डे वाले दिन जिन्होंने वादा किया था उनका 25 राम को दे दिया श्याम को देने के बजाय। अब अब हम क्वेश्चन को निकालते हैं आगे, ठीक है। इसके 20 प्रतिशत तो 700, इसके 20 प्रतिशत मतदाताओं ने क्या कर दिया, वादा तोड़ दिया। तो मतलब 20 प्रतिशत मतदाताओं ने वो तोड़ दिया, तो 20 प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा पांच। अगर इसका एक बटा पांच उधर चला गया तो इसका खुद के कितने वोट बचे, चार बटे पांच। अगर सात सौ का चार बटे पांच जो इसको देने वाले उनका चार बटे पांच अगर इसको दे रहे हैं तो सात सौ गुणा एक बटा पांच। अगर जो ये बीस प्रतिशत चेंज हुए हैं कि उन्होंने वादे से मुकर गए तो राम को नहीं देंगे तो, तो देंगे कैंडिडेट ही दो ही इसमें बता रखा है। तो ये जिस जो भी सात सौ में से चार बटा पांच के बाद में जो वोट बचे वो इस तरफ आ गए। अब प्लस श्याम को तीन सौ प्रतिशत, श्याम को तीन सौ प्रतिशत, तीन सौ कैंडिडेट्स ने भाग देने का वोट वोटिंग करने का वादा किया, इसमें से पच्चीस प्रतिशत मुकर गई। पच्चीस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा चार, मतलब चार में से एक इस तरफ तीन सौ का एक बटा चार इसको दे दिया, तीन सौ का तीन बटे चार।
तो इसमें तीन सौ का तीन बटे चार ये है, तो तीन सौ का एक बटा चार इसको। अब करते हैं इन दोनों को सोल्व। सोल्व करने के लिए पाँच से इसको कट करेंगे तो एक सौ चालीस गुणा एक सौ चालीस गुणा चार प्लस पचहत्तर, कैसे पचहत्तर कैसे, पाँच का तो सत्तर में देंगे, चौदह बार जीरो का जीरो एक सौ चालीस गुणा चार, ये तो आ गए। पिचहत्तर कैसे है, तीस में सात बार अट्ठाईस, दो बीस में चार का भाग देंगे तो पांच बार, सात सौ में पाँच का भाग देंगे ये तो डायरेक्ट ही आ गया। सात सौ में पाँच का भाग देंगे तो एक सौ चालीस गुणा एक, एक की जरूरी नहीं गुणा करना, तो कट करेंगे, कट करेंगे तीन सौ में वही सेवेंटी फाइव बार, तीस में सात, सात बार अट्ठाईस और दो बचेंगे बीस में पाँच बार, तो कितनी आई पिचहत्तर। पिचहत्तर को तीन से गुणा करेंगे, ये पिचहत्तर है, इनको तीन से मल्टीप्लाई करेंगे। अब तो एक सौ चालीस गुणा चार, तो चौदह को चार से गुणा करेंगे तो फिफ्टी सिक्स और ये जीरो प्लस पिचहत्तर, एक सौ चालीस प्लस पाँच तीन पंद्रह, हाथ की एक, तीन को सात से इक्कीस, इक्कीस और एक, ठीक है। अब इसको जोड़ते हैं तो पाँच आ गया, सात और छः तेरह, एक और छह सौ पैंतीस, एक सौ चालीस प्लस दो सौ पच्चीस का मतलब क्या हुआ, दो सौ तीन सौ पैंसठ आया, तीन सौ चालीस प्लस दो सौ पच्चीस, तीन सौ पैंसठ। अब इनका डिफरेंस चाहिए हमें, डिफरेंस कितना आया, पाँच में से पाँच गया तो तीन, तो तेरह में से छः गया तो सात, तो पाँच में से तीन गया तो दो। अपने को क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एक हजार अस्सी मतों से जीतता है, ये न होकर कितना है एक हजार अस्सी, तो एक जीरो से एक जीरो कट कर और सत्ताईस को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ आठ आता है, तो हाँ तो ये कितने गुणे पे बेटा है, चार गुणे पे बेटा। अगर ये चार गुणे पे बेटा है तो क्वेश्चन में पूछ रहा है मतदाताओं की कुल संख्या ज्ञात, मतदाताओं की कुल संख्या मतलब सात सौ प्लस तीन सौ एक हजार, एक हजार को चार से गुणा करेंगे तो चार हजार।
राम श्याम, ये अपन ने 700 माना था और ये अपन ने अपने हिसाब से पॉपुलेशन कितनी हो गई 1000। लेकिन हमने जो भी संख्या मानी उसका 4 गुना है, क्योंकि जो दो सौ एक जो भी हम प्रोसेस करें जिसमें एक का मल्टीप्लाई पता चल जाए, चाहे तो राम की, राम के वोटों की संख्या पता चल जाए ये भाई कितने मल्टीप्लाई पे, या श्याम के वोटों के पता चल जाए कितने मल्टीप्लाई पे आ रखा है, हमने जो माना है उसका कितना मल्टीप्लाई है या कम है या ज़्यादा है, ओनली मल्टीप्लाई या डिवाइड ही होता है। तो ये हज़ार हज़ार नौ कर होंगे कितने, क्योंकि 270 का 1080 में तीन चार बार जाता है, तो ये भी गुणा, गुणा 4 से होगा, और आंसर आएगा 4000 वोटर्स। ठीक है, 4000 वोटर्स। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 61। इसको आराम से पढ़ो और फिर इसको करने की कोशिश करो। एक मिनट का समय देता हूँ, तब तक आप इसको पढ़ो और आराम से आप खुद करने की कोशिश करो। फिर नहीं आता है फिर मैं बताता हूँ, है ना, मैं साइड में हट जाता हूँ। हाँ, प्रैक्टिस की क्या? एक चुनाव में दो उम्मीदवार है, विजेता को डाले गए मतों का 67 सही 23/31% प्राप्त होता है। यदि मतदाता सूची के कुल मतों में से 7% मत नहीं डाले जाते हैं और मतदाता सूची के कुल मतों के 3% को अमान्य घोषित किया जाता है, यदि विजेता 1440 वोटों से जीतता है तो मतदान सूची में वैध मतों की संख्या ज्ञात। In an election there are two candidate, the winner gets 67 सही to 23 upon 31% of casted votes. If the 70% of total votes of voting list did not cast and 3% of total votes of voting list are declared invalid, if winner wins by 1440 votes, the find number of valid votes in voting list. है, अब करते हैं।
पहले तो करते हैं कि सड़सठ सही तेईस बट्टा इकतीस को सड़सठ तेईस बटा इसको पहले साधारण भिन्न में बदलेंगे। ये मिश्र भिन्न है, इसको साधारण भिन्न में कन्वर्ट करेंगे। इकतीस को सड़सठ से गुणा करेंगे तब कितना आएगा, इकतीस को सात सड़सठ से गुणा करेंगे तब आएगा सात, सात एकम सात या तो दो सौ अड़सठ। वैसे आपको ये सड़सठ गुणा सात इक्कीस, सात की दो छत्तीस अठारह और दो बीस, ठीक है, सात सात जीरो और दो, मतलब दो सौ सतहत्तर प्लस तेईस बटा इकतीस प्रतिशत। अब तेईस को इसमें ऐड करेंगे, ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, इक्कीस सौ बटा इकतीस प्रतिशत। लेकिन प्रतिशत का चिन्ह अगर हम हटाते हैं तो इक्कीस सौ बटा इकतीस हंड्रेड, तो आया कितना बटा, मतलब सड़सठ सही तेईस बटा इकतीस प्रतिशत का अगर हम परसेंट का साइन हटाते हैं और सिंपल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं तो इक्कीस बटा इकतीस। अब बोल रहा है विजेता को डाले गए मतों का इतना प्रतिशत वोट, यदि मतदान सूची के कुल मतों में से सात प्रतिशत मत नहीं, सात प्रतिशत का मतलब है सौ प्रतिशत अपनी, इसमें सात प्रतिशत ने वोट नहीं डाला तो कितने लोगों ने वोट डाला, तिरानवे प्रतिशत ने वोट डाला। एक और चीज, मतदाता सूची के कुल मतों के तीन परसेंट को अमान्य घोषित कर दिया गया। कितनी देर आ रहा था कि इसका दस परसेंट, इसका पांच परसेंट अवैध घोषित कर, लेकिन अब की बार वाले क्वेश्चन में दोनों ही सेम, इसका सात प्रतिशत यहाँ तो तिरानवे प्रतिशत वोट डाले गए। अब ये बोल रहा है कि जो यहाँ पे है वो तीन प्रतिशत मतलब सौ प्रतिशत है। जैसे मान लो कोई भी संख्या है सौ है, अब हमें यहाँ लिखना है कि ये यहाँ पे मान लो अस्सी है। अब बोल रहा है कि यहाँ पे अस्सी का तीन प्रतिशत, अस्सी का तीन प्रतिशत तो अलग आएगा ना कि तीन चार तीन बारह बटा पाँच आएगा, और अगर सौ का पाँच प्रतिशत तो डायरेक्ट पाँच प्रतिशत आएगा। हमें ये संख्या लिखनी है कि यहाँ पे एक्चुअल में ये नहीं कि यहाँ, यहाँ से आते हैं यहाँ से, हमें क्वेश्चन में दिया गया है जो अवैध है, मतलब अवैध जो भी पाँच है, दस है, पंद्रह है, वो मतदाता सूची के तीन प्रतिशत के बराबर है। तो तिरानवे में से तीन प्रतिशत लेस हो गए तो नब्बे प्रतिशत ये अवैध घोषित होते हैं, ये अवैध होते हैं, ये वैध वैध होते हैं, और ये नो कास्टेड मतलब वोट नहीं डालते। अब बोल रहा है कि विजेता को डाले गए मतों का सड़सठ सही तेईस बटा इकतीस प्रतिशत प्राप्त हुआ। अगर सड़सठ सही तेईस बटा इकतीस प्रतिशत को उस अपन ने अभी कन्वर्ट किया था इक्कीस बटा इकतीस, तभी तो मैंने उसको पहले सो, सोल्व कराया था कि ये इक्कीस सौ बटा इकतीस प्रतिशत हटा के इक्कीस बटा इकतीस आ गया। अब इसका कितना प्रतिशत विजेता को प्राप्त हुआ, तो नब्बे नब्बे प्रतिशत। बोल बोल क्या रहा है कि जो भी वोट डाले गए हैं, डाले गए मतों का, तो ये सात प्रतिशत तो डाले ही नहीं, लेकिन तिरानवे प्रतिशत ने डाला और इनका इक्कीस बटा इकतीस विनर को प्राप्त हुआ। तो विनर को प्राप्त हुआ तो तिरानवे प्रतिशत गुणा इक्कीस बटा इकतीस, इसका तीन बार और तीन तिरसठ प्रतिशत इन्होंने प्राप्त किया। अगर तिरसठ प्रतिशत विनर ने प्राप्त किया तो जो हारा है, हारने वाले कैंडिडेट को ना मिला, तो नब्बे में से तिरसठ लेस करेंगे तो सत्ताईस प्रतिशत आएगा। अब हमने हमारी प्रोसेस से ये निकाल लिया। अब आते हैं कि हमें एक का मल्टीप्लाई मिल जाए, इतनी बड़ी पूरी जो भी प्रोसेस है इसमें एक का मल्टीप्लाई मिल जाए, एक प्रतिशत का मल्टीप्लाई मिल जाए, तो जो भी चीज़ पूछ रहा है उसको उसी मल्टीप्लाई से गुणा करके कितने वोट कास्टेड नहीं हुए, जो भी अक्स गुणे पे तो सात गुणा अक्स, तो अगर वोट कितने डाले गए तो तिरानवे गुणा अक्स, कितने अवैध तो तीन गुणा अक्स। तो हमें बता रहा है।
विजेता 1440 मतों से जीतता है, 1440 मतों से जीत, मतलब जो हारा हुआ कैंडिडेट है उससे 1440 वोट एक्स्ट्रा लेता है। एक्स्ट्रा मतलब है कि ये इससे कितना प्रतिशत अधिक है, इससे ये तिरसठ में से 27% गए तो 13 में से 7 गए तो 6, 5 में से 2 गए तो अब हमें 36% का मान दे रखा है 1400। हमने जो संख्याएं मानी उसमें इस बंदे को 36% मतलब 100 का 36% वोटों से जीतता है। लेकिन क्वेश्चन क्या बोल रहा है? क्वेश्चन बोल रहा है कि 36% नहीं, नहीं रे भाई, ये 1440 वोटों से जीता, तो 1% का मान निकालो, 1440 बटा 36, 1% का मान आएगा, 36 को मल्टीप्लाई करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कितने से करेंगे? छत्तीस एकम छत्तीस, छत्तीस दुआ बहत्तर, छत्तीस तिया एक सौ आठ और छत्तीस चौका एक सौ चवालीस, तो ये 40 बार 4 और ये अगला जी 100% टोटल जनसंख्या कितनी हो गई? 4000। पूछ क्या रहा है कि मतदाता सूची में वैध मतों की संख्या ज्ञात की, मतलब ये है अवैध है तो ये वैध है तो 90% का मान निकाल लो। अगर 90% का मान होगा तो गुणा 4 कितना हो जाएगा? 40, नौ चौक और 3600 वोट वैध क्या है? वैध मत है। सूची में वैध मतों की संख्या, कुल मतों की संख्या यहाँ पे, कुल मतों की। और अगर वैध मत पूछेगा, वैध मत पूछेगा तो इसमें 3600 आएंगे और कुल मत 4000 है ना। वो टाइपिस्ट की गलती से होगा, फिर भी कोई इश्यू नहीं। वैध मत पूछ रहा है तो 3600 और टोटल पूछ रहा है तो 4000। ये कंसेप्ट भी क्लियर हो गया। मैंने बताया था कि एक का गुणा 1% का मान आ जाता है या एक का मल्टीप्लाई का पता चल जाता है तो कंप्लीट किसी भी संख्या को हम उसी मल्टीपल उसी संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे और जो भी संख्या जो भी चीज पूछ रहा है वैध मत अवैध मत, इनके साथ कितने वोट वोटर्स ने वोट नहीं डाले, कितनों ने डाले, जो जीता वो कितने वोटों से जीता, वो कितने वोट प्राप्त किया, हारा है तो उसने कितना वोट प्राप्त किया है। इस प्रकार अपना क्वेश्चन इसका आंसर हो जाता है 4000।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट आता है 62। एक गांव में 70% पंजीकृत मतदाताओं ने चुनाव में अपने मत डाले, मतलब 100 में से 70% पंजीकृत मतदाताओं ने चुनाव में मत डाले। केवल दो उम्मीदवार ए और बी ने चुनाव लड़ा। ए ने 400 मतों से चुनाव जीता। यदि ए को 12.5% वोट कम मिले होते तो परिणाम वही होता। तो गांव में कितने रजिस्टर्ड वोटर थे? आप पढ़ो, आंसर निकालने की कोशिश करो, तब तक मैं पानी पीता हूँ। हेलो, वही बात अपने तो 100% के पास वोट है कोई भी गांव में, 30% ने वोट नहीं तो 70% ने वोट डाला। में दे रखा है कि जो भी मतदाता सूची है उसका 70% लोगों ने वोट डाला है, तो मतलब 30% नहीं डाला, इसका कोई रोल नहीं। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि इन दोनों में ए ने 400 मतों से चुनाव जीता। कितने मतों से? 400 मतों से चुनाव जीता। यदि एक को बारह, एक को जो प्राप्त है 12.5% कम वोट मिले तो परिणाम वही होता है, तो परिणाम सेम रहता है। तो गांव में कितने रजिस्टर्ड वोटर है? तो ये ए है, ए है प्लस चार सौ, चार सौ बता रहा है, 400 मतदाताओं ने 400 मतों से चुनाव जीता, मतलब 20 से 400 मत एक्स्ट्रा प्राप्त करता है। अब एक्स्ट्रा प्राप्त करने का मतलब है कि 12.5% वोट कम मिले, 12.5% वोट कम मिले।
तो ए को ये बोल रहा है, अब ए को प्राप्त वोट कितने हैं, बी प्लस चार सौ, क्योंकि बी को जिस जितने मिले उससे चार सौ अधिक ए को। बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत का मतलब होता है एक बट्टा आठ। अपने फर्स्ट क्लास अभी दो तीन दिन दो तीन क्लासों तक मैं बताया था, पर प्रतिशत का साइन हटाने के लिए क्या करते हैं और प्रतिशत का साइन लगाने के लिए हंड्रेड से गुणा करते हैं। एक बटा आठ आ गया, तो बोल रहा है इसका एक बटा आठ उधर चला गया। इसको अगर एक को नहीं मिला, कम वोट मिले तो बी को बी के पास जाएंगे। वही पहले वाली सिचुएशन कि राम और श्याम के, राम वाले जो मुकर गए तो श्याम के पास चले गए, और जो श्याम वाले मुकर गए वो राम के पास आ गए, जितने भी लोग थे वो। इस प्रकार इनका क्या है, बी प्लस चार सौ का एक बटा आठ बी के पास लग गया, तो एक के ये कितने, सात बटे। अब बी को बी तो वोट मिल ही रहे थे, और कुछ वोट इधर वाले भी तो आते हैं ना, इसका बी प्लस चार सौ का एक बटा आठ में थे, तभी तो दोनों दोनों के वोट बराबर होंगे। तो ये कितना है, बी प्लस चार सौ का एक बटे आठ, एक बटे आठ, क्योंकि सात बटा आठ तो ये हो गया। इसको अपन इस तरफ लाते हैं तो बी प्लस चार सौ तो कॉमन आ गया, और ये सात बटे आठ माइनस एक बटे आठ बराबर बी। अब आता है कि सर ये सात बटा आठ माइनस एक बटा आठ में समझ में आ गया होगा, फिर भी बता, इसको हम इस तरफ लाएंगे तो माइनस का बी प्लस चार सौ का ब्रैकेट गुणा सात बटे आठ। अब जब सात बटे आठ तो ये है और इसमें से ये घटेगा तो बी प्लस चार सौ कॉमन आ गया, सात बटा आठ यही रहेगा। ये अगर इससे गुणा करेंगे तो आएगा ये बी प्लस चार सौ गुणा सात बटा आठ माइनस बी प्लस चार सौ का एक बटा आठ। तो डायरेक्ट अपने ये कॉमन ले लिया तो इस, इसमें सात बटा आठ बच गया और ये माइनस का एक बटा आठ हो गया इधर आते ही। सात में से एलसीएम दोनों में सेम है तो आठ एलसीएम आएगा, तो सात माइनस एक बी प्लस चार सौ तो इसे सात माइनस एक बटे आठ बराबर, देखो इस तरफ बी था उनको लाए तो ये था एलसीएम आठ आ गया, तो आठ का आठ में एक बार तो सात, ऐसा कैसे माइनस का चिन्ह आ जाएगा, फिर आठ का आठ में एक बार तो एक को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक ही आएगा। अब b प्लस चार सौ गुणा छः बटे आठ बराबर बी। दो से कट करते हैं, दो से कट करते हैं तो तीन और आठ को दो से कट करते हैं तो अब बी प्लस चार सौ को गुणा तीन और यहाँ पे एक कर लेते तो ये तीन से और चार इससे तो बराबर और तीन बी प्लस तीन का इससे गुणा करेंगे तो चार तीन बारह और डबल जीरो बराबर चार। तीन बी को उस तरफ ले जाते हैं तो केवल एक बी बचता है और बी के वोट कितने, अब बी के वोट तो आ गए हमारे पास, निकालना किसका है, कंप्लीट वोटर्स। कंप्लीट वोटर्स निकालना है तो ए बराबर कितना था, बी प्लस चार सौ, चार सौ मतों से जीता था ना, तो बी के अपने पास कितने हैं, बारह सौ, और बारह सौ से भी वो ए ने तो चार सौ अधिक प्राप्त किए थे ना, तो एक का मान कितना, एक ने एक को कितने वोट मिले, सोलह सौ, बी को बारह सौ, तो टोटल वोटर्स की जो संख्या है वो कितनी आएगी, अट्ठाईस। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि गांव में कितने रजिस्टर्ड वोटर्स है। यही है, हाँ, ए प्लस बी इन्होंने मत डाला है, कितने इन्होंने मत डाला है, ये किसका मान है, सत्तर प्रतिशत का मान है। ए प्लस बी यहां से समझाता हूं, बैक करो, सौ प्रतिशत में से तीस प्रतिशत डाला, इनको साइड हटा दो, सत्तर प्रतिशत पर बात करते हैं। सत्तर प्रतिशत में से या अगर हमें वैध अवैध के बारे में कोई जानकारी नहीं देता तो अपन एज it is इसके हिसाब से जितना क्वेश्चन में दी दिया गया है उसी को यूज में लिया। ऐसा नहीं है कि इस इसमें अगर वैध अवैध नहीं तो आप क्वेश्चन में ढूंढने लग जाओ कि अवैध और वैध वैध वाला दिया क्यों नहीं, इतना नहीं सोचना। उसने बताया कि ये तीस सत्तर प्रतिशत में वोट डाला मतलब सत्तर प्रतिशत, हमें काम किस पर करना है, सत्तर प्रतिशत। ए चार सौ मतों से जीतता है, दो ही कैंडिडेट खड़े हैं, राम और श्याम मान लो। अगर ये राम चार सौ मतों से जीतता है तो श्याम के जितने भी वोट आए हैं, श्याम के पास जितने भी वोट आए हैं उनका उनमें चार सौ अधिक करेंगे तब राम के वोट होंगे। इस प्रकार ये यहाँ से अपन ने बी का मान निकाली। ये बोल रहा है कि इसका बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत कम मिले, कम मिले मतलब इस तरफ आ जाता है, बी में ऐड हो जाता है। इस प्रकार ये क्वेश्चन किया, अगर ये एक बटा आठ उधर चला जाएगा तो सात बटे आठ आ जाएगा।
अब ए प्लस बी मतलब डाले गए मत कितने हैं, डाले गए मत कितने हैं अप, अपने हिसाब से तो अट्ठाईस, और अपने जिस हिसाब से सौ प्रतिशत माना तो डाले तो सत्तर परसेंट ही है ना, तीन तीस प्रतिशत कैंडिडेट्स ने तो डाला ही, तो सत्तर प्रतिशत का मान अट्ठाईस सौ। कितने गुणे पे बेटा है, एक जीरो से एक जीरो, अट्ठाईस में चार बार चालीस गुने पे बेटा है। अगर ये चालीस गुने पे बेटा है मतलब एक प्रतिशत का मान चालीस आ गया। चलिए वो लिख दो अट्ठाईस सौ और एक प्रतिशत का मान निकालने के लिए सत्तर का भाग तो कितना आया चालीस। एक प्रतिशत का मान चालीस, सौ प्रतिशत का मान, सौ प्रतिशत का मान कितना आ जाएगा, इसको भी सौ से गुणा करेंगे तो चार हजार वोट। तो आंसर क्या आया, चार हजार वोटर्स। उस गांव में चार हजार वोट वोटर्स थे, मतलब जो मतदाता सूची थी जिसमें अठारह वर्ष से अधिक वाले कैंडिडेट थे, मेल हो या फीमेल, वो सब सब चार हजार है। बच्चों को इनमें इंक्लूड नहीं किया जाता, जो अठारह की आयु से नीचे है, अठारह वर्ष की आयु नहीं, उनको इस मतदाता लिस्ट में रजिस्टर्ड नहीं किया जाता। तो जनसंख्या आती है उसी में बच्चों को और बूढ़ों को और जवान सभी को ऐड किया, लेकिन इनमें मतदाता सूची में अठारह वर्ष की उम्र से नीचे वालों को ऐड नहीं किया जाता। ठीक है, अब आती है type seven, price and quantity. इसमें यह आता है कि कोई भी चीज़ मान लो अपन एक लीटर पेट्रोल एक लीटर पेट्रोल खरीदते हैं, सौ रुपये का आ रहा है। अगर उस अगर उसकी कीमत मान लो दस रुपये बढ़ जाती है तो कितनी हो जाती है, एक सौ दस। अब रोज का एक ओला ड्राइवर रोज का एक, एक लीटर पेट्रोल जलाता है, तो वो पहले सौ रुपये में एक लीटर पेट्रोल आता था, वो उतना जला देता था एक। अब क्या करना, अब अगर एक सौ दस रुपये हो गए तो एक सौ दस रुपये हो गए तो जायज़ सी बात है कि पेट्रोल कम आएगा, पेट्रोल आएगा नाइन पॉइंट नाइन के लगभग, मतलब एक लीटर से कम आएगा। अब इनके अंदर ये होता है कि वो पेट्रोल को कितना कम करे कि सौ रुपये में काम हो जाए। तो कि जो एक लीटर की वैल्यू कितनी है, एक लीटर की वैल्यू है एक सौ ग्यारह पॉइंट एक।
एक सौ ग्यारह पॉइंट एक, तो वो उसको पेट्रोल चाहे कम जला लेगा, मतलब पेट्रोल ओला ड्राइवर एक लीटर जला गाड़ी में यूज करने की बजाय उसमें से वो कितना मिलीलीटर कम करे ताकि सौ रुपये का तेल ही पूरे दिन में पेट्रोल यूज हो सके। सौ रुपये से ज़्यादा उसकी इनकम नहीं है। अब चलते हैं इस पे। प्राइस ऑफ शुगर, मतलब शुगर चीनी, is increased by 25%. By how much percent a housewife should reduce her consumption so that her expenditure? Question बोल रहा है चीनी की कीमत में 25% की वृद्धि हुई, एक गृहिणी को अपना उपभोग कितना प्रतिशत कम करना चाहिए ताकि वे समान। मतलब एक घर में एक हाउसवाइफ है जो गृहिणी है, वो मान लो चालीस रुपये किलो के प्रति किलो के हिसाब से पाँच किलो वो चीनी पूरे महीने में यूज करती है, मतलब चाय बनाने में। अब अब उस में मान लो चालीस प्रतिशत, अब उसकी पच्चीस प्रतिशत की वैल्यू बढ़ गई कि पहले चालीस रुपये किलो में कितनी चार किलो आती थी, अब बोल रहा है कि ये चालीस रुपये किलो थी, अब बोल रहा है पच्चीस प्रतिशत, चालीस का पच्चीस प्रतिशत दस, तो वही एक किलो चीनी पचास रुपये में आने लगी। अब ये बोल रहा है कि चाहे उसको उपभोग, मतलब दिन में अगर दस बार चाय बनती उसकी जगह चाहे आठ बार या सात बार बने, लेकिन पैसे सौ से अधिक खर्च नहीं, मतलब ये चालीस से अधिक खर्च नहीं होनी चाहिए अपन ने माना पैसे। अब करते हैं, इसका एक तरीका है, अगर आप ज़्यादा कंसेप्ट पे ध्यान दोगे, कंसेप्ट मत देखो, इसका एक तरीका है सबसे अच्छा वन लाइनर मेथड। जो मैथ्स बैकग्राउंड से नहीं है उनके लिए पहले मानो चीनी की माना जो भी विक्रय मूल्य है वो अक्स रुपए प्रति किलो है, उसमें 25% की वृद्धि हो जाती है, मतलब पाँच अक्स बटा चार हो जाती है, तो वो कितना वो कम करे, पाँच एक्स बटा चार माइनस फोर एक्स, तो ये एक्स बटा फोर का मान कितना है, तो कितना बढ़ा, पच्चीस प्रतिशत बढ़ा। इस प्रकार वो करेंगे तो आप उसमें कंफ्यूज हो जाओगे किसको क्या मानना है। इसकी सीधी ट्रिक मैं बताता हूँ, ट्रिक भी है और कंसेप्ट भी है। कंसेप्ट अलग अलग यूज करते हैं टीचर्स, लेकिन अपन ये करते हैं, जैसे मानो कैलकुलेशन इज।
तो वो सौ रुपये किलो में चीनी खरीदती है। हमेशा मानो सौ रुपये, अगर पर, अगर मोल भाव नहीं दे रखा कि पच्चीस रुपये किलो तीस रुपये किलो नहीं दे रखा है, डायरेक्ट आप सौ रुपये किलो, चाहे पेट्रोल हो और चाहे एक किलो माटी हो, चाहे एक किलो गुड़ हो, चाहे एक किलो कुछ भी हो, बादाम हो, कुछ भी हो, लेकिन हमें सौ मानना है। अगर वो दे रखा है कि हाँ सत्तर रुपये किलो वो बादाम है, सत्तर रुपये किलो चीनी है, तो सत्तर लिखना है। नहीं अगर नहीं दिया हुआ है तो हमें मानना है कि एक किलो सौ रुपये का आता है। इसमें वृद्धि होती है पच्चीस प्रतिशत की। अब देखो गणनाओं का क्या इफेक्ट पड़ता है। आप सौ मानोगे तो सौ का पच्चीस प्रतिशत पच्चीस ही होता है, तो कितना बढ़ गया, सौ की जगह वो कितना हो गया। अब आप बोलोगे कि सर अपन इसको ये मानते हैं कि सर पाँच रुपये प्रति किलो में खरीदते हैं। अब इसका पच्चीस प्रतिशत ज्ञात करो। पच्चीस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे चार। अब एक बटे चार इसमें ऐड करेंगे तो पाँच बटे चार से गुणा होगा तो पच्चीस बटा चार, छः पॉइंट दो। करते रहो इनको गुणा, आंसर दोनों से सेम आएगा, गुणा करते रहो, और जो इस वन लाइनर से कर गया वो कर गया। अब इसमें बोल रहा है कि गृहिणी चाहे तो चीनी यूज करना कम कर देगी, गृहिणी चीनी यूज करना कम कर देगी, लेकिन सौ रुपये से ज़्यादा खर्च नहीं करेगी। उसको टारगेट दिया जाता है कि सौ रुपये का मंथली खर्चा होना चाहिए। इससे अगर रेट बढ़े तो बढ़े, चाहे कंजप्शन कम कर दो, चाहे खर्च करना कम कर दो, लेकिन पैसे सिर्फ सौ ही दूंगा और सौ ही खर्च होने चाहिए, सौ ही खर्च होने चाहिए। तो हमें ये बताइए कि कितना उपभोग वो गृहिणी कम करे ताकि उसका सौ रुपये ही व्यय हो, चाहे कितना भी कम लेना पड़े। तो कम लेने का मतलब है कि कितना अधिक है ये रेट, कितना अधिक है, पच्चीस। अपने को कम करना है ये, तो पच्चीस कितना करना है यहाँ से पच्चीस, किसके सापेक्ष, इसके सापेक्ष, तो और गुणा पच्चीस से पांच बार और पांच से बीस बार, और आंसर आ गया बीस प्रतिशत। अब देखो आंसर तो आ गया बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत अपना आंसर आ गया। चीनी की कीमत में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हुई, एक गृहिणी को अपना उपभोग कितने। अब की बार तो बोला है कि गृहिणी को जो भी घर का मैनेजमेंट संभालता है उसने बताया है कि चाहे व्यय कम कर लो लेकिन पैसे सौ से अधिक खर्च नहीं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन वैसे चलता है कि आप ऐसे करो कि रेट भी बढ़ गई और आप वे को मतलब रेट बीस बीस रुपये बढ़ गए तो आप पाँच रुपये सौ से एक सौ पाँच कर लो, पर इससे ज़्यादा नहीं। तो बताओ वो कितना कम करेगी, ओनली पाँच रुपये ही बढ़े। क्या हो सकता है इधर रेट बढ़ गई और पहले सौ थे, ऐसा करो आप पिचानवे यूज करो तो उधर फिर उधर कंजप्शन बहुत ही कम होगा। इस हिसाब से ये क्वेश्चन पूछे जाता है। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, forty sixty four, price of sugar is increased by thirty percent, by how much percent a housewife should reduce her consumption so that her expenditure increased by चार प्रतिशत। अभी आ गया ना मैंने जो बताया था क्वेश्चन, इस प्रकार के क्वेश्चन में आंसर क्या पूछ रहा है, प्रतिशत में संख्या अपनी कंडीशन उसकी, हमारा मन चाहे जितना हजार मानो, दो हजार मानो, दस हजार मानो, सौ मानो, कितने भी मानो, लेकिन अपन ने एक ही चीज़ सीखा है इस गणनाओं को आसान करने का सबसे सीधा तरीका है पॉइंट में नहीं जाने के लिए आप डायरेक्ट सौ यूज करो, क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्मेट परसेंटेज का स्टैंडर्ड मानक कितना मान रखा है सौ प्रतिशत, तो उसका जितना पच्चीस प्रतिशत करोगे पच्चीस आएगा, सत्ताईस प्रतिशत करोगे सत्ताईस आएगा। आप डेढ़ सौ मान के बैठ दो, सत्ताईस प्रतिशत काटो उसका, निकाल लो, कोई इश्यू नहीं है, निकाल दो, लेकिन उसमें मतलब नहीं निकलेगा। मतलब इसलिए नहीं निकलेगा, टाइम लगेगा, टाइम लगेगा तो एग्जाम कैसे क्लियर होगा। तो हमारे को इतना ध्यान रखना है। सौ मानते हैं उधर प्रतिशत भी सौ है और सौ मानते हैं तो चाहे सौ प्रतिशत का पच्चीस प्रतिशत मानो तो पच्चीस आ रहा है, और अपन सौ मान रहे हैं जो संख्या उसका ही पच्चीस प्रतिशत ही आ रहा है। इस प्रकार ये हुआ। अब चलते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट करो, फोर नंबर का ये क्वेश्चन अब बता रहा है कि अपने पास सौ रुपये हैं, मतलब सौ रुपये किलो चीनी, इस चीनी की रेट तीस प्रतिशत बढ़ जाती है, तीस प्रतिशत बढ़ जाती है, तो सौ का तीस प्रतिशत तीस और सौ का तीस प्रतिशत तीस, तो कितना जुड़ा, कितना हो गया एक सौ तीस, सौ का तीस प्रतिशत और जुड़ गया एक सौ। अब क्या बोल रहे हैं कि खर्च पहले सौ करती थी कि यार रेट ज़्यादा बढ़ गई, एक सौ तीस हो गई, लेकिन वो कंजप्शन बैलेंस नहीं हो रहा तो कुछ हमें खर्चा बढ़ाना पड़ेगा। सौ की बजाय उसने बोला चार प्रतिशत बढ़ा दो, कितना प्रतिशत, चार प्रतिशत। अब सौ का चार प्रतिशत चार होता है और सौ वही है, तो एक सौ चार। अब बोल रहे हैं कि 104 प्रतिशत तो हो गया, 104 तो हो गया, लेकिन ये 130 हो गया, तो इसको कितना कम करें ताकि 104 आ जाए, 104 आ जाए। चार सौ, एक सौ चार से वो खर्च ज़्यादा नहीं करेगा, मतलब कंजप्शन पहले से कम करना पड़ेगा, पर कम एक तो 100 पे तो 30 का कम करना पड़ता है, तो 104 पे 26 ही कम करना पड़ेगा। 130 में से 104 गए तो कितना आया 26। बोल रहा है अब 104 लाने के लिए, अगर ये 100 लाने के लिए होता 30, तो 104 लाने के लिए क्या आया 26। अब 26 और कितना, जो रेट बढ़ी है अपनी चीनी की उसके सापेक्ष ये 30 और गुणा में प्रतिशत के लिए 26 को ये काटेंगे तो ये 5 बार आएगा, और 5 को 2 से काटेंगे तो 20% आंसर अपना आएगा। आंसर आ गया अपना 20%। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चीनी की कीमत में 25% की वृद्धि हुई, चीनी की कीमत में 25% की वृद्धि हुई। एक गृहिणी को अपने उपभोग को कितने प्रतिशत कम करना चाहिए ताकि व्यय में 5% वृद्धि हो जाए? ठीक है, करते हैं अपना वो सौ, लेकिन आप एक बार कोशिश, ये मैंने दो क्वेश्चन, आप कोशिश कि पहले चीनी की कीमत 100 थी, अब अब चीनी की कीमत 25% बढ़ गई। 25% का बढ़ गई मतलब है 125 हो गई, 125 हो गई। लेकिन गृहिणी को दिया जाता है कि आप 100 की जगह 105 रुपये आपको दे दिए जाएंगे, 105 में आप खर्चा चलाइए, कंजप्शन कम कर दीजिए, चीनी को यूज करना कम कर दीजिए, कम करोगे तो 105, लेकिन फिर भी वो तो 125 बढ़ी है, इतना बढ़ी 105 पे भी 20 बढ़ गई, 125 तो फिर भी कंजप्शन तो कम करना पड़ेगा। अपन ने 5 बढ़ा जरूर दिए लेकिन 125 तो नहीं किया ना, तो मतलब अगर पैसे 105 यूज करें तो चीनी की जो कंजप्शन है वो कम होगा, तभी तो ये होगा, अन्यथा अगर रेट बढ़ गई और अपना खर्चा भी 25% बढ़ा दिया तो कितना 125, 125, कोई फर्क नहीं आएगा। गृहिणी पहले भी कंजप्शन 1 किलो करती थी, अब भी 1 किलो करेगी, मतलब जितनी रेट है उतने, जितनी रेट बढ़ी उतने ही अगर अपना खर्चा बढ़ा देंगे, सीधी सी बात है, कंजप्शन वही सेम रहेगा, बस रेट चेंज होगी। लेकिन ऐसा कभी क्वेश्चन नहीं आएगा कि 25% ही तो उसकी रेट बढ़ गई और 25% ही खर्च बढ़ गया, 125 125, तो zero consumption, zero variance consumption वाला क्वेश्चन कभी नहीं आता है। या तो ये तो वृद्धि ये लेस करेगा ही करेगा, लेकिन इसके साथ ये 5 है ना, ये जो इसके साथ खर्च है उसमें खर्च में बढ़ा भी देगा और लेस भी कर देगा उसकी मदद। ठीक है, अब अपन चलते हैं, देखो समझ, 100 रुपये, 100 की रेट कितनी बढ़ गई, 25%, कितनी बढ़ गई, 25। अब व्यय बोल रहा है कि व्यय को आप 5% बढ़ा सकते हो, तो कितना आया, 105। लेकिन फिर भी अपना तो वही है कि 105, फिर भी तो कंजप्शन को घटाना पड़ेगा। कितना घटाना पड़ेगा, 20। क्यों घटाना पड़ेगा, ये 105 125 है तो 20, ये तो कंजप्शन कम करना पड़ेगा ना, तब जाके वो अपना बैलेंस के 105 से ज़्यादा खर्चा नहीं होगा, कंजप्शन कम होगा तभी। तो 20 बटे रेट बढ़ी हुई तो 25 गुणा 100, 25 को कट करेंगे तो 5 बार और 25 से 100 को कट करेंगे तो 4 बार, 5 का 20 में भाग देंगे तो 4 बार, तो आंसर कितना आ गया, 4 गुणा 4 बराबर 16% कम करना होगा गृहिणी। कितने प्रतिशत, 16%। आया समझ में? धीरे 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 चेंज हो रहा है। पहले खर्च को बिल्कुल नहीं बढ़ाया, बाद में 4% बढ़ाया, बाद में 5% बढ़ाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में शायद, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में ये 10% की कमी कर देगा। तो इस प्रकार से ये वेरिएंस आ रहा है, लेकिन वो सेम वाला नहीं आएगा कि 25% चीनी का मूल्य बढ़ गया तो 25% ही आप खर्च को बढ़ा दो। अब आता है 66 नंबर क्वेश्चन, इसको मैं करवा दूँ। चीनी की कीमत में 15% की वृद्धि हुई, ग्रह एक गृहिणी को अपने उपभोग में कितने प्रतिशत कम करना चाहिए ताकि उसके व्यय में 10% की कमी हो जाए। चलो नोट्स पे, अपना तो वही है, 66 नंबर का है ना ये, अपना तो वही सिस्टम है कि 100 गृहिणी कितना प्रतिशत बढ़ा? पंद्रह प्रतिशत, तो कितना हो गया? एक सौ पंद्रह। गृहिणी को छूट दे दी कि आप सौ की जगह एक सौ दस यूज करो, थोड़ा सा ही कंजप्शन कम करो, तो ये कितना? सौ का दस प्रतिशत दस और सौ और दस एक सौ दस। अब बोल रही, अभी भी यही बोल रही प्रतिशत में कि एक सौ दस तक तो कर लोगे लेकिन फिर भी पाँच रुपये ज़्यादा है। तो अब वो कितना घटाए कि उसका व्यय कितना, जो खर्च है, कंजप्शन है, व्यय है, वो कितना कम करे कंजप्शन ताकि एक सौ दस में काम चल जाए, एक सौ दस रुपये में जाए कम आ जाए। तो एक सौ दस, एक सौ दस है और एक सौ पंद्रह है, तो कितने की कमी है? पाँच ऐड हो रहा है। आंसर है पाँच, जितना कम है वो पाँच, किसके सापेक्ष? एक सौ पंद्रह के सापेक्ष, सॉरी एक सौ पंद्रह के सापेक्ष, और प्रतिशत के लिए सौ से मल्टीप्लाई, पाँच से कट करेंगे तो दो बार तीन, दो बार और बचेंगे कितने? एक, पंद्रह में तीन बार। अपना आंसर क्या आ गया? सौ बटा तेईस प्रतिशत या चार सही आठ बटा तेईस। मतलब ये साधारण भिन्न है और ये मिश्र भिन्न है। अब क्वेश्चन का आंसर देखते हैं किस टाइम में दे रखा है। का आंसर दे रखा है चार सही आठ बटा, अरे रे सॉरी नहीं, यहाँ पे गलती कर दी अपने, यहाँ पे दस प्रतिशत बढ़ा दी। दस प्रतिशत बढ़ाना नहीं है, दस प्रतिशत लेस करना है, और दस प्रतिशत लेस करोगे तो निब्बा आएगा। उधर तो चीनी का मूल्य बढ़ गया पंद्रह प्रतिशत, मतलब सौ से एक सौ पंद्रह हो गए, और घर वाले में फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से उन्होंने कहा कि आप सौ नहीं नब्बे रुपये खर्च कीजिए, कंजप्शन कम कर दो, कम यूज में ले लो, लेकिन नब्बे रुपये होना चाहिए। अब देखो काम इन दोनों पे होता है, वे रेट कितनी बढ़ी, वे को कितना करना है, वे को दस प्रतिशत कम करना है, नब्बे आ गया, दस प्रतिशत एक्स्ट्रा करना है तो एक सौ दस आ जाएगा। और क्वेश्चन वो उसी हिसाब से इन क्वेश्चन में अपने ध्यान देंगे, जो दस प्रतिशत है वो कम कर, कितना इनका वेरिएंस कितना है पच्चीस, एक पंद्रह तो ऊपर है और सौ में से नब्बे दस ये तो पच्चीस। बोल क्या रहा है, बोल रहा है कि कितना प्रतिशत अब भी कंजप्शन कम करे, तो पच्चीस बटा एक सौ पंद्रह गुणा प्रतिशत। समझ में आया? पच्चीस ऊपर आ गया, इसके एक सौ पंद्रह का कितना प्रतिशत गुणा सौ, सौ करेंगे तो पाँच से कट करेंगे तो पाँच बार और पाँच से कट करेंगे तो तेईस, तो पाँच सौ बटा तेईस प्रतिशत, यानी पचास में छियालीस बार तेईस दूना छियालीस, चार बच गए चालीस में एक बार तेईस, सत्रह ऊपर और नीचे तेईस प्रतिशत, ये अपना आंसर आ गया इक्कीस सही सत्रह बटा तेईस, ये अपना आंसर आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चीनी की कीमत में सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है और परिवार परिवार का व्यय समान रहता है, ताकि परिवार उपभोग को पाँच किलो कम कर सके तो चीनी की मूल पर नई खपत ज्ञात। ये एक क्वेश्चन करवा देता हूँ, खूब हो गया ये, इसको आप कल प्रैक्टिस कर लेना, ये ये करवा देता हूँ। सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत, इसको दो मेथड से कराऊंगा, ये एक नहीं है, दोनों से सीखना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसका जो फ्रैक्शन वाला मेथड जिसके माइंड में सेट हो गया उससे कर लेगा, लेकिन जिसका फ्रैक्शन वाला माइंड में कन्वर्ट अगर नहीं बैठ रहा है फिर उसको प्रतिशत बेस्ड भी करेंगे। तो पहले अपन प्रतिशत बेस्ड भी करेंगे, ठीक है। सोलह को तीन से फोर्टी एट और फोर्टी एट और दो पचास बटा तीन प्रतिशत, ठीक है। ये इतना ध्यान रखो। अपन ने कितनी मानी थी पहले, सोलह थी, बढ़ कितनी गई पचास बटे तीन, मतलब सौ का पचास बटे तीन, तो सौ प्लस पाँच हजार बटा तीन प्रतिशत, प्रतिशत को उठाने के लिए सौ से गुणा तीन सौ प्लस पचास बटे तीन, मतलब हो गया तीन सौ पचास बटे तीन। अब क्या बोल रहे, व्यय समान रहे, व्यय परिवार का व्यय समान रहे, मतलब व्यय सौ ही रहेगा, न तो बढ़ा रहा है कि दस प्रतिशत न घटा रहा है, तो सौ, तो कितना एक्स्ट्रा है, कितना एक्स्ट्रा इसमें पचास बटे तीन, क्योंकि ये जो सौ है।
तीन सौ पचास है, ये कितना अधिक है सौ से, ये तो करना पड़ेगा। एलसीएम कितना है तीन, तीन सौ पचास माइनस कितनी, एक का तीन में तीन बार तो तीन सौ, कितना आ गया पचास बटे तीन एक्स्ट्रा। अब कितना प्रतिशत कंजप्शन कम करना है, तो कम करने के लिए यहीं पे बताता हूँ, नहीं तो आपके तो पचास बटे तीन के सापेक्ष तीन सौ पचास बटे तीन सौ पचास बटे तीन और गुणा सौ, पचास बटे तीन नीचे आ जाएंगे, पचास तो ऊपर रहेगा लेकिन ये बड़ा वाला बट, बटा है ये नीचे आ जाए। अब नीचे कितनी है तीन सौ पचास बटे पाँच, अब ये मेन बटा है उसके नीचे भी एक बटा है तो वो संख्या ऊपर चली जाती है और क्या आ जाती है तीन और गुणा में दो। अब तीन से तीन गया, देखो तीन से तीन गया, एक जीरो से एक जीरो गया और पांच से कट करेंगे तो सात बार आ गया कितना सौ बटे सात। ये कितना प्रतिशत आ गया चौदह से दो बटा सात प्रतिशत। लेकिन अपने को किलो में देखना तो अब नेक्स्ट पेज पे कर पचास बटे तीन और कितने पे बढ़ा था तीन सौ पचास बटे तीन पे। अभी अपन ने उस चौदह से दो बटा सात प्रतिशत कम करना होगा, लेकिन ये किलो किलो वाला ही बता देते, वो तो एक्स्ट्रा चीज बताइए कितनी देर हम जो पाँच सात क्वेश्चन करते आ रहे हैं इसमें प्रतिशत इसमें दे नहीं रखा है निकालना, लेकिन निकालना फिर भी समझाना हो सकता है। इसमें दोनों चीज पूछ ले कि कितनों किलो कम किया और कितने प्रतिशत कितने प्रतिशत कम किया, तो दोनों ही कर लेते। उस प्रकार तीन से तीन कट हो जाएगा और पचास बटा तीन सौ पचास मतलब है एक जीरो से एक जीरो और पाँच से सात बार, मतलब एक बटा सात। क्वेश्चन बोल रहा है कि परिवार के व्यय में, हाँ ये था, और ताकि परिवार उपभोग को पाँच किलो कम कर सके, मतलब परिवार ये बोलता है कि सात में से आप एक कम करो, जो आप चौदह रुपये खर्च करते हो तो दो रुपये कम करो, सात रुपये करते हो तो एक रुपये कम करो। ये जो एक का मान है ये डिफरेंस होता है, तो ये कितने गुणे पे बेटा है गुणे पाँच, मतलब पाँच किलो कम करना पड़ता है उनको। शुरू में कितना था कितना आ गया? पैंतीस। यह आंसर आ गया अपना पैंतीस। चीनी की मूल और नई खपत, तो मूल और नई खपत को ये पच्चीस पैंतीस आ गया, तो नई है वो तीस आ जाएगी। नहीं मूल है तो मूल आ गई तीस और जो नई कीमत है वो आ गई पैंतीस। क्या आ गई? पैंतीस। ग्यारह, पैंतीस और तीस, तो मूल मूल में पैंतीस खर्च करते थे और ये नई खपत है उसमें तीस आ गई, मतलब पाँच किलो कम कर दिया ना। ये देख लो सब में डिफरेंस पाँच पाँच का आएगा, लेकिन ये देखो जो भी क्वेश्चन है इनके मान पास पास में है, ठीक है। अब अड़सठ नंबर के क्वेश्चन से हम हल करेंगे। आज क्लास यही समाप्त करते हैं। ये उसी पे बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें वही समान नहीं, पाँच प्रतिशत की वृद्धि है, तो आप अभी उसमें जो एक बटे सात आया था वही मान निकाल लेना। एक सौ पच्चीस पाँच, एक सौ पाँच बीस बटा एक सौ पच्चीस, पाँच से कट करेंगे तो चार बटा पच्चीस आ जाएगा। चार का मान आठ है, दो गुणा तो पचास किलो आ जाएगा, पचास और पचास और बयालीस आ जाएगा। लेकिन आप इसको प्रैक्टिस करना। इसी इसी बेस्ड पे ये तीन सौ प्रतिशत परिवार की नौ कम हो जाती, परिवार का उपभोग पंद्रह है। ये भी अपन ने लास्ट क्वेश्चन बताया उसी पर बेस्ड है। गेहूं की कीमत में बीस प्रतिशत कमी को तीन सौ बीस रुपये में पाँच किलो, ये तुम अगर नहीं आता है तो ठीक है, रिलेटेड उन्हीं से है, लेकिन एक एक दो चीज़ इसमें और जुड़ गई, ये मैं आपको कल बताता हूँ। पहले ये जो दो तीन क्वेश्चन बचे हुए हैं, सत्तर सत्तर की करो आप, उनहत्तर करो, अड़सठ करो, यहाँ तक अपन ने पढ़ लिया, ठीक है। चलो आज अपनी क्लास यही समाप्त करते हैं। आज अपनी क्लास यही समाप्त करते हैं और ये अपनी सातवीं क्लास है। जो पहले की छः क्लास है वो यूट्यूब पे अपलोड कर दी गई है, आप शुरू से देखिए, कोई भी क्लास देखते हैं आप शुरू से देखिए, ऐसे नहीं कि आज सातवीं हो गया आप डायरेक्ट इसको देखने लग जाओ, छः क्लासेज को छोड़, उनको छोड़ने की कोई आवश्यकता, उनको छोड़ोगे तो आपका बेसिक, मैं प्रतिशत को इतने टाइम क्यों लगा रहा हूँ, प्रतिशत को मैं पंद्रह पंद्रह नहीं होकर बीस दिन भी लगेंगे तो लगेंगे, पच्चीस प्रतिशत। लेकिन यह है कि प्रतिशत जो चीज़ है, प्रतिशत अगर समझ में आ गई तो अरिथमेटिक का काम हो गया। अरिथमेटिक थोड़ा बताया, थोड़ा बहुत बताया, माइंड को थोड़ा बहुत यूज किया, आ जाएगा। मेन प्रतिशत है अरिथमेटिक की जड़, इसको नहीं समझ में आ रहा है, मैं एक बड़ी मैराथन क्लास ले लूँगा, तीन घंटे की, चार घंटे की, जब भी आप कोई तो टेलीग्राम चैनल है मेरा नरेंद्र मैथ के नाम से, उसमें स्पेस नहीं है, नरेंद्र मैथ, बीच में स्पेस नहीं, कंटिन्यू है नरेंद्र मैथ।
तो आप उसके ऊपर आप डाल दीजिए कि सर इसका एक बार तो पूरा करवा के एक दिन में दो तीन घंटे की क्लास लेके फिर वापस रिवाइज करवा दूँ। लेकिन इसको पहले कंप्लीट अच्छा बनाना है। इसके बावजूद, ये होने के बावजूद फिर टेस्ट स्टार्ट करता हूँ, टेस्ट की पीडीएफ डाल देता हूँ, उसके आप प्रैक्टिस की उसमें टाइम लिखा होगा उतने टाइम आप क्लॉक जो भी फ़ोन में क्लॉक वॉच आती है उसको स्टार्ट कर लो, उसी टाइम के अंदर ऑफ करने के बता दो। जैसे ही टाइम टाइमर बंद होता है आप उसको पेपर को बंद कर देना। इस प्रकार आपको तैयारी स्टार्ट करनी है। और अभी तो मैं एक सवा घंटा ले रहा हूँ, अगर बाद में अगर आपकी परमिशन होगी, आपको लगता है कि सर जल्दी सिलेबस चाहिए तो मैं दो घंटे ही कर दूंगा, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से होगा, ठीक है। ओके, थैंक्स है ना क्लास देखने के लिए, मेरी क्लास देखने के लिए थैंक यू। और अगर अच्छी लगी, कंटेंट आपको अच्छा लगे, पढ़ाना अच्छा लगे, तरीका अच्छा लगे, तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर, कर सकते हैं। कंप्लीट कोर्स आपको परसेंटेज नहीं, कंप्लीट कोर्स ही यूट्यूब पे मैं फ्री में करवाऊंगा। कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो मैं जिसके मैं पैसे लूँगा। और मेरी बुक आएगी तो उसकी भी मैं अगर जो बंदे मेरे से यूट्यूब पे जुड़े हैं उनको ई बुक फ्री में दे दूंगा। हाँ, जो मार्केट में आएगी उसकी प्रिंट आउट के पैसे लगते हैं तो वो ओनली जितना खर्चा आएगा उतने में ही दूंगा। लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि ई बुक दे दे तो कई बंदे उनके पास दस पंद्रह रुपये में बड़ी चीज़ होती है, तो बेहतर है ई बुक अपन फ्री में देंगे, आराम से तैयारी करो शांति से, कोई इश्यू नहीं, ठीक है।